सो गाइस, काफ़ी लंबे इंतज़ार के बाद MIUI 12.5 का stable update Poco X2 device को मिल चुका है और आज के इस वीडियो में इसी अपडेट के बारे में आपको बताने वाला हूं कि आखिर इस अपडेट में हमें क्या कुछ नया देखने को मिलता है और इस अपडेट को कैसे इंस्टॉल करना है। तो सब कुछ आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए इस वीडियो का स्टार्ट करते हैं, लेकिन सबसे पहले आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करके चैनल को SCRIBE जरूर कर लीजिए ताकि आगे आपको कुछ इसी तरह की वीडियो देखने को मिलती रहे। सो गाइस, सबसे पहले मैं आपको ले चला हूँ सेटिंग में और ऊपर हमें मिल जाएगा my device. यहाँ पर आप देख सकते हैं MIUI 12.5.1 का ये एक स्टेबल अपडेट है जो कि चाइना स्टेबल अपडेट है। और यहाँ पर हम लोग व्हाट्स न्यू में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मुझे परमिशन नहीं है इसका व्हाट्स न्यू यानी कि चेंज लॉग देखने का। बैक लेके चलता हूँ और यहाँ पर दिखाता हूँ और सभी फीचर्स के बारे में। देख सकते हैं डिवाइस नेम Redmi K30 और उसके बाद एंड्रॉयड 11 के ऊपर में ये काम कर रहा है। उसके बाद सिक्योरिटी पैच 1/5/2021 का हमें देखने को मिल जाता है। उसी तरह से और सभी फीचर्स यहाँ पर आप देख सकते हैं। लेकिन गाइस मैं एक चीज़ बता दूं, ये चाइना स्टेबल है, इंडियन स्टेबल नहीं है। और ये Redmi K30 device को मिला है यानी कि Poco X2 को। तो ये आसानी से इस रोम को डाउनलोड करके आप फ्लैश कर सकते हैं। मैं आपको बताऊंगा कैसे फ्लैश करना है, लेकिन सबसे पहले मैं आपको फीचर्स दिखा देता हूँ क्या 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 फीचर्स हमें इस रोम में देखने को मिल जाता है। यहाँ पर गाइस देख सकते हैं सेटिंग का पूरा का पूरा यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें चेंज कर दिया गया है। जैसे कि यहाँ पर आप जाएंगे वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन में, देख सकते हैं इसका लेआउट काफ़ी कुछ चेंज हो गया है और काफ़ी अच्छा यहाँ पर देखने को मिल, जहाँ से आप यहाँ पर आइकन्स और यहाँ पर फॉन्ट, यहाँ पर वॉलपेपर, ये सभी चीज़ें यहाँ पर अलार्म और उसी तरह से यहाँ पर नोटिफिकेशन, रिंगटोन, थीम, ये सब चीज़ कंट्रोल कर सकते हैं आप। उसी तरह से गाइस यहाँ पर होम स्क्रीन में अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है सिस्टम लॉन्चर, जो कि MI का सिस्टम लॉन्चर है, पोको का नहीं है। यहाँ पर पोको लॉन्चर आपको देखने को नहीं मिलता है, तो इस चीज़ को आपको ज़रूर से ध्यान में रखना चाहिए। यहाँ पर हमें मिल जाता है होम स्क्रीन, यहाँ पर क्लासिक और विथ ऐप ड्रॉर हमें देखने को मिल जाता है। तो आप दोनों में से जो चाहिए आप यूज़ कीजिए, किसी तरह का दिक्कत यहाँ पर नहीं होने वाला है क्योंकि पोको का लॉन्चर यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलता है। उसी तरह से गाइस यहाँ पर सेटिंग में काफ़ी सारी चीज़ों को चेंज किया गया है, जैसे कि स्पेशल फीचर्स में आप, आप जाएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ढेर सारे फीचर्स हैं। यहाँ पर फ्लोटिंग विंडोज़ है, काइड स्पेस है, MIUI lab है, प्राइवेसी प्रोटेक्शन लैब है, लाइट मोड है, यहाँ पर वीडियो टूल बॉक्स है और भी सारे फीचर्स आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगा जो कि आसानी से इस रोम में आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद गाइस यहाँ पर सेटिंग में बहुत सारे फीचर्स है, अगर आप इस रोम को यूज़ करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा, काफ़ी स्मूथ है। देख सकते हैं कोई भी एप्लीकेशन को ओपन करो काफ़ी फास्ट तरीके से ये ओपन होगा, कहीं पर भी आपको लैग यहाँ पर स्टटरिंग देखने को नहीं मिलने वाला है। तो ये रोम अपने आप में एक बवाल रोम है जो कि स्टेबल है और कहीं पर भी बग मुझे देखने को नहीं मिला है। यहाँ पर कैमरा एप्लीकेशन की बात करें गाइस तो यहाँ पर कैमरा एप्लीकेशन में सभी फीचर्स आपको देखने को मिल जाए, जैसे क्लोन का फीचर्स जो अभी तक नहीं आया था, उसी तरह से स्टिकर अवतार जो पहले आ चुका था, उसी तरह से यहाँ पर और भी सभी फीचर्स हैं जो कि आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। नए वाले कैमरा एप्लीकेशन में यहाँ पर ये वाला फीचर्स ला दिया गया, जैसे चेंज कर सकते हैं आप, यहाँ पर लोगो ले, ले सकते हैं और इसका कुछ लेआउट चेंज कर सकते हैं।
उसी तरह से गाइस यहाँ पर कैमरा एप्लीकेशन में आपको वीडियो जो रिकॉर्डिंग का फीचर्स मिलता है वो अभी भी फोर के थर्टी एफ पी एस है और इससे आगे बढ़ने वाला नहीं है। तो यहाँ पर वीडियो रिकॉर्डिंग भी आप कर सकते हैं। यहाँ पर कैमरा एप्लीकेशन में अब किसी भी तरह का दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलेगा इस स्टेबल रोम में। उसके बाद गाइस यहाँ पर गैलरी एप्लीकेशन की बात करें तो गैलरी में कुछ भी चेंजेस मुझे तो नहीं लगा, यहाँ पर काफ़ी अच्छा है फिर भी। यहाँ पर आप देख सकते हैं वीडियो एडिटर भी आपको देखने को मिल जाता है एकदम लेटेस्ट वाला। अभी फ़िलहाल मैं इसको डाउनलोड नहीं किया हूँ, डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर डाउनलोड हो गया ये। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर डाउनलोडिंग हो रहा है या डाउनलोड हो गया है। तो यहाँ पर वीडियो एडिटिंग जो है एकदम नया वाला है, इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर क्लिप कॉलेज और डिस्कवर भी मिल जाता है, तो इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर बात करें नोटिफिकेशन यानी कि कंट्रोल सेंटर की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नया वाला कंट्रोल सेंटर आपको दे दिया गया है, जहाँ से आप बहुत सारी चीज़ों को यहाँ पर कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये चीज़ आपको मिल जाता है इस रोम में। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छा कंट्रोल सेंटर है। यहाँ पर जो भी बग्स था उसको फिक्स कर दिया गया है। अब आप लेफ़्ट राइट या राइट लेफ़्ट से आप नोटिफिकेशन और कंट्रोल सेंटर को यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर वॉल्यूम पैनल तो देख सकते हैं कुछ इस तरह का हमें देखने को मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर साइलेंट मोड में टाइमर जो था वो ख़त्म हो गया है। यहाँ से देख सकते हैं यहाँ पर साइलेंट मोड में टाइमर नहीं आ रहा है, तो यहाँ से सिर्फ और सिर्फ डी एन डी में ही टाइमर आप लगा सकते हैं, साइलेंट में नहीं लगा सकते हैं। उस तरह से यहाँ पर यहाँ पावर बटन को अगर आप दबा कर रखेंगे, चलिए मैं दबा कर रखता हूँ, तो कुछ इस तरह का स्लाइडर आपको देखने को मिलता है। तो ये काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर रीस्टार्ट, पावर ऑफ और यहाँ पर नॉर्मल जो कि आपका फ़ोन है। तो ये रोम काफ़ी अच्छा है, किसी तरह का लैग नहीं है, काफ़ी स्मूथ है। आप इसको फ्लैश करके यूज़ कर सकते हैं। बाकी सब ठीक ठाक है। इसमें प्ले स्टोर भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं। बस मैं आपको बताता हूँ कैसे इंस्टॉल करना है। गेट ऐप में जाइए, यहाँ पर आपको टाइप करना है Google, G double O G L E, Google, और जैसे ही सर्च करेंगे तो आपको सबसे नीचे एक एप्लीकेशन देखने को मिलेगा, उसके ऊपर मैं क्लिक करके और एक एक करके जितने भी गूगल का यहाँ पर एप्लीकेशन है वो सब कुछ आपका फ़ोन में इंस्टॉल हो जाएगा। यहाँ पर मेरा इंटरनेट कनेक्शन बहुत ही ख़राब है और जियो का सिम है, तो आप समझ सकते हैं। तो ये चीज़ आप यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके बाद गाइस यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि कैसे इसको फ्लैश करना है, तो इस वीडियो को कंटिन्यू देखते रहिए। सो गाइस इस रोम को फ्लैश करने के लिए आप अपने फ़ोन को बूट कीजिए किसी भी कस्टम रिकवरी के ऊपर में। मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ ऑरेंज फॉक्स कस्टम रिकवरी और यहाँ पर देख सकते हैं मैं बूट कर लिया हूँ इसमें अपने डिवाइस को। उसके बाद यहाँ पर अपने रोम को यहाँ पर पेस्ट कर देना है। आप चाहे तो पहले से डाउनलोड करके रख लीजिए अपने फ़ोन के इंटरनल स्टोरेज में, या फिर बाद में भी आप पेस्ट कर सकते हैं यूएसबी के थ्रू। उसके बाद गाइस यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला रोम है, बस कुछ भी नहीं करना है। आप यहाँ पर जैसे ही बूट हो जाए कस्टम रिकवरी के ऊपर में, उसके बाद यहाँ पर अपने डाटा को वाइप कर लेना है। यहाँ पर जो भी डाटा है वाइप कर लेना है। उसके बाद एक बार अपने फ़ोन को फॉर्मेट मार लीजिए। फॉर्मेट मारने के बाद अगर वाइप करने के बाद नहीं होता है तो फॉर्मेट मारिए। फॉर्मेट मारने के बाद ये हो जाएगा। उसके बाद अपने फ़ोन को एक बार रिबूट कीजिए कस्टम रिकवरी के ऊपर में, इसी रिकवरी के ऊपर में। उसके बाद यहाँ पर आप देखते हैं आप रोम को यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। उसके बाद सिंपली रोम को सिलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है आपको, बस इसको स्लाइडर जो है उसको खींच देना है। खींचने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फ्लैशिंग शुरू हो चुका है और यहाँ से एक से दो मिनट के बाद ये फ्लैश हो जाएगा फाइनली और आप अपने फ़ोन को यहाँ पर बूट कर सकते हैं। तो इसको फ्लैश होने देते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। सो गाइस यहाँ पर देख सकते हैं कि रोम फ्लैश हो चुका है फाइनली सक्सेसफुली। और उसके बाद यहाँ पर एक बार अपने डाटा को वाइप कर लेना है। यहाँ पर जाना है, वाइप पर क्लिक कर देना है और उसके बाद यहाँ पर अपने फ़ोन को रिबूट सिस्टम के ऊपर में स्लाइडर को खींच देना है। तो अब हमारा फ़ोन बूट होगा। तो यहाँ पर भी एक से दो मिनट का टाइम आपको लग सकता है। तो इंतज़ार कीजिए, सब्र कीजिए, अपने फ़ोन के साथ छेड़छाड़ मत कीजिए। सो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा फ़ोन अब बूट हो रहा है और यहाँ पर भी आपको एक मिनट इंतज़ार करना होगा। इस लोगो का आके अटक जाता है तो यहाँ पर भी आपको इंतज़ार करना होगा। सो गाइस फाइनली देख सकते हैं यहाँ पर आ गया है सेटअप लोगो MIUI 12.5 का। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिए, इंग्लिश, नेक्स्ट। उसके बाद यहाँ पर हम ले स्किप कर देते हैं नेटवर्क का। यहाँ पर देख सकते हैं ये एग्रीमेंट है, इसको आप पढ़ लीजिए, आगे बढ़ जाइए, आगे बढ़िए और कुछ इस तरह से करके सेटअप करके आप इसे यूज कीजिए। Thank you.
उसके बाद यहाँ पर हम स्किप कर देते हैं नेटवर्क का।